आखिर कौन है 20 साल के Sameer Rizvi जिनका ipl की शुरुआत से पहले ही CSK के लिए खेलना तय हो चुका है? अब ये वही Sameer Rizvi हैं, अगर आपको याद हो इस साल की ipl ऑक्शन तो CSK की टीम ने इस खिलाड़ी पर बड़ा दांव खेला और 8 करोड़ और 40 लाख की रकम देकर इस खिलाड़ी को अपनी टीम में शामिल किया। अब सिर्फ CSK इकलौती ऐसी टीम नहीं थी जिनको, अ, Sameer Rizvi अपनी टीम में चाहिए थे। CSK के साथ उस बिडिंग वॉर में गुजरात भी मौजूद थी, बीच में एक बिड दिल्ली कैपिटल्स ने भी लगाई, लेकिन आखिरकार इस बिड को जीता CSK ने, जिन्हें इवेंचुअली Sameer Rizvi 8 करोड़ और 40 लाख में मिल गए। लेकिन अगर आप भी ये सोच रहे हैं उतने टाइम से कि Sameer Rizvi में आखिर ऐसी क्या बात है और इस खिलाड़ी ने आखिर ऐसा क्या किया है कि CSK जैसी अनुभवी फ्रेंचाइज इस खिलाड़ी को हर हाल में अपनी टीम में शामिल करना चाहती थी, तो इसके लिए आपको उनका डोमेस्टिक सर्किट का परफॉर्मेंस और जो उन्होंने कारनामा यूपी टी ट्वेंटी लीग में किया था वो जानना बहुत जरूरी है। अब अगर यूपी टी ट्वेंटी लीग की बात करें तो कानपुर के लिए खेलते हुए Sameer Rizvi ने इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा छक्के लगाए। इसके अलावा इस टूर्नामेंट की बात करें तो Sameer Rizvi सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की लिस्ट में भी नंबर 1 पर थे। इसके बाद जब अपना पहला डोमेस्टिक मैच खेलने पहुंचे Sameer Rizvi तो उन्हें अपनी डेब्यू कैप मिली इंडिया के अपने RinkuSingh से। अब इसके बाद Sameer Rizvi ने खुलासा किया कि जब ipl ऑक्शन से पहले ट्रायल्स हुए तो 3 ipl फ्रेंचाइज ने उन्हें ट्रायल्स के लिए बुलाया, जिसका साफ तौर पर यही मतलब निकलता है कि सभी फ्रेंचाइज उनकी पावर हिटिंग से कितनी ज्यादा इंप्रेस थी। और यह देखने को भी मिला जब ipl ऑक्शन शुरू हुई तो CSK और गुजरात के बीच जब एक बिडिंग वॉर शुरू हुई तो वो जाकर रुकी सीधा 8 करोड़ और 40 लाख पर। अब सिर्फ यूपी टी ट्वेंटी लीग या फिर डोमेस्टिक लीग ही नहीं, अगर हाल ही में बात करें CK Nayudu Trophy की तो वहां पर भी सौराष्ट्र के अगेंस्ट Sameer Rizvi ने एक तिहरा शतक लगाया और यह बात साबित कर दी कि वो छोटी-छोटी पारियां खेलने के लिए नहीं, लेकिन अगर मौका मिला तो बड़ी-बड़ी पारियां भी CSK के लिए खेल सकते हैं। लेकिन फिर भी आप ये बात सोच रहे होंगे कि चलिए मान लिया Sameer Rizvi की सिक्स हिटिंग एबिलिटी अच्छी है, वो बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन CSK की टीम में आखिर जगह कहां है? CSK का पैक टॉप ऑर्डर है, पैक मिडल ऑर्डर है, काफी सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि सालों से खेलते हुए आ रहे हैं, तो आप जगह कहां बनाएंगे? तो दो ऐसी बड़ी वजह हैं जिसके चलते ये इंश्योर किया जा सकता है कि Sameer Rizvi इस साल जरूर खेलेंगे। सबसे पहले ipl ऑक्शन से पहले CSK के लिए एक बड़ा अपडेट आया जब अंबाती रायडू ने पिछला ipl का साल खेलने के बाद रिटायरमेंट ले लिया, जिसके बाद CSK को एक ऐसे खिलाड़ी की तलाश थी जो कि मिडिल ऑर्डर में आकर बड़े-बड़े शॉट्स खेल सके और पावर हिटिंग से रविंद्र जडेजा और एमएस धोनी का साथ दे सके, जिसके बाद CSK ने Sameer Rizvi में भरोसा जताया। अब इसके बाद अगर एक दूसरे पहलू की बात करें तो CSK के लिए पिछले साल कमाल करने वाले अजिंक्य Rahane के भी इस समय सितारिश कुछ गर्दिश में चल रहे हैं। अगर मौजूदा रणजी सीजन की बात करें तो ना ही उनका बल्ला लीग स्टेजेस में चला और अब ना ही उनका बल्ला नॉकआउट्स में चल रहा है। अगर बात करें तमिलनाडु के अगेंस्ट तो उन्होंने सिर्फ 19 रन बनाए। इसके अलावा जब बड़ौदा के अगेंस्ट क्वार्टर फाइनल मुकाबला था तो वहां भी Rahane ने सिर्फ 3 और 0 रन बनाए। इसके अलावा पूरे टूर्नामेंट की बात करें तो अजिंक्य Rahane ने मुश्किल से 134 रन बनाए और उनका जो एवरेज था वो शायद थर्टीज के आसपास था।
जिससे एक बात तो साबित हो जाती है कि अब CSK को एक तो अंबाती रायडू का रिप्लेसमेंट चाहिए और अगर अजिंक्य Rahane का ये जो खोया हुआ फॉर्म है वो वापस नहीं आता है ipl से पहले तो उनको रिप्लेस करने के लिए भी CSK को खिलाड़ी चाहिए। जिसके बाद ऐसी उम्मीद लगाई जा सकती है कि Sameer Rizvi, जो कि इस समय यूपी के लिए बेहतर खेल दिखा रहे हैं, यूपी टी ट्वेंटी लीग में बेहतर खेल दिखा चुके हैं, और तो और अगर आप बात करें उनके डोमेस्टिक सर्किट के परफॉर्मेंस की तो वो भी शानदार नजर आता है। पूरी तरह से ये चीजें इशारा करती हैं कि आपको Sameer Rizvi इस साल डेब्यू करते हुए नजर आने वाले हैं। क्योंकि देखिए CSK की टीम पर अगर आप नजर डालें तो उनके पास कितने पावर हिटर्स हैं, ना ही वो ऋतुराज गायकवाड़ हैं, ना ही वो डेवन कॉनवे हैं, ना ही वो मोइन अली हैं। इवन अगर आप ravindrajadeja की भी बात करें तो ये सभी ऐसे प्लेयर्स हैं जो शुरुआत में थोड़ा सा समय लेते हैं और उसके बाद ही बड़े-बड़े शॉट्स खेलना शुरू करते हैं। ऐसे में CSK की पूरी लाइनअप में सिर्फ एक शिवम दुबे नजर आते हैं जो शुरुआत से ही बड़े शॉट्स खेलना जानते हैं। तो अब एक आइडियल सिनेरियो बन चुका है यहां पर Sameer Rizvi के लिए, जिनकी जगह ऐसा लगता है कि खाली बनी हुई है CSK के इस बैटिंग लाइनअप में। अब ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या इस साल ये वो साल होने वाला है जब CSK के लिए एक राइजिंग स्टार उभर कर आएगा और उसका नाम होगा Sameer Rizvi? आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए ये चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें।